हेलो गाईज, वेलकम बैक टू गेम जोन, हमने कुछ टाइम पहले अपने चैनल की सबसे पहले गेमें लप्टाप की अन्बॉक्सिंग किये थे तो मैंने आपको प्रामिस किया था कि मैं जल्दी इसका पर फुल रिव्यू लेके आऊंगा, तो आज की वीडियो थोड़ी से हम भी हो सकती है बट मैंने सारी पॉइंट मेंशन किये तो वीडियो का इंटक जरू से देख लेना, आपको पता है कि इस लप्टाप के वारे में बात हो रही है तो चलिए जल्ली से वीडियो को करते शुरू तो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं बील क्वालिटी और ओवर्व्यू के अगर आप ये मार्केट में पर्चस कने जाते हैं तो आपको ये दो वीरेंड में मिल जाएंगा, आइकलिप्स गरे और ग्रेफाइट ब्लैक बागी अगर मटेरियल की बात करें तो ये कफी जाद फिंगरप्रिंट मैग्नेट है या पे अपने च्चाप सकते हैं, अगर आपको साइन में लेन आती हाला कि यह पुरा ही फाइबर से बना हुआ है लेकिन जो इसकी क्वालिटी है बाई नाइन ओक्ट ऑफ 10 में कहना चाहूंगा तो जो उसकी उपर का फ्लेक्स हो काफी कम है और इसका जो लिट का फ्लेक्स है वह भी काफी ज्यादा मिनिमल से आपको देखने को मिल जाएंगा तो यार अगर बात कर ली चाहिए ओवर्वियू की तो यहाप आपको कॉर्णर पर कुछ असा सिल्वर सिल्वर सा देखने को मिल जाएंगा जो कि शायद अबिट डारेक्स लाइट उपर से आरी है तो आपको ना देखने को मिले बठा ऐसा कुछ सिल्वर सा है इसके बाद इसके लोगों में यह तफ सेवेंटी वाला लोग है और यह कॉरणर पर आपको कोई लास्ट लेयर का लोगो देखने को मिल जाएंगा इसके बाद बात कर लिजाए है इसके बात कर लेजा इसके स्पीकर तो यहापे दोन इकार आपको पाच-पाच वॉर्ट के डाउन फार क्लियर साउंड सराउंड साउंड एया नोस केंशलेशन और डीटियस एक्स यह जित्ते भी फीचर यहां पर मेंशन किये हुए सेम आपको देखने को मिल जाएंगे बट यहां पर एक चीज़ जो मेंशन नहीं किये हुए वह है इसकी लाउडनेस और मैंने इसको टेस्ट किया तो इसके स्पीकर्स ना की जादा लाउड है ना की जादा कम तो मोडरेट समय कहूंगा इसके बाद यहां पर बीच बीच में कुछ की ऐसी ग्रीप्स देखने को आपको मिल जाएंगी इसके बाद अगर बात कर लिजा इसके वेंट की तो यहार वैसे तो दिखने में काफी इसके बाद अगर हम बैक की तरफ देखते तो यहां पर आपको काफी सिमिलर देखने को मिल जाएंगा फिर से लास्ट यह वाले वेरियंट जैसे इसके बाद अगर बात कर लिजाएंगा इसके पोर्ट की क्योंकि छेद इस वेरी इंपोर्ट इन लाइफ गलत सोट तो यहां पर आपको सारे यूसफुल पोर्ट देखने को मिल जाएंगे अगर बात करें लेफ साइट को तो यहां पर सबसे पहले आपको डीशी इंपूर्ट देखने को मिल जाएंगा फिर इतरनेट के बल फिर फुल साइज एसडे माई के बल फिर आपको कुछ कट आपको देखने को मिल जाएंगा अगर बात कर लो इसके काफी सिमिलर दिखने में लास्ट यर वाले वेरियंट से बट जो सामने से कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है जिसमें बीच में आपको बंप देखने को मिल जाएंगा लीड ओपन करने के लिए तो चलिए लैप्टोप के अंदर भी थोड़ी सी ताका जाकी कर ली जाए लैप्टोप को करते ओपन और जैसे मैंने स्टार्टिंग में बता है ता आपको इस एंगल से अभी आप देख सकते हैं इसमें काफी ज्यादा फिंगर्प्रिंट आपको देखने को मिल जाएंगे अगर आपने मेरी अन्बाक्सिंग वाली वीडियो देखिये होंगे तो उसमें यार जो इसके लेड़ यह वो एक हाथ से उपन नहीं हो रही थी बट अभी मैने इसको ट्राय किया तो इसकी अभी ओपन हो जाती है या क्या हुआ है बट आभी यह एक हाथ से उपन हो जाती ह और जैसे ही हम उसको open करते हैं तो या पर आप नीचे में देख सकते हैं फिर से आपको fingerprint देखने को मिल जाएंगे काफी सारे जो मेरे को इसकी सबसे खराब चीज लगती है और open करने को बाद आपको नीचे में या पर काफी सारे highlights देखने को मिल जाएंगे जो कि हम वीडियो में आखी discuss कर लेंगे और जैसे कि आप देख सकते हैं या पर हमको AI noise cancellation देखने को मिल जाता है जैसे कि company ने अपने official website पर mention किया है या पर 2-way AI noise cancellation है अगर हम लैप्टोप पे देखे तो या पर बीच में हमारा camera साइड में light है और दो microphone दिये है जिससे हमारा AI noise cancellation काफी बैतरी हमको मिल जाता है और इसके दोनों ही साइड में आपको rubber padding देखने को मिल जाएंगे ताकि lid close करते वाकर display को कोई damage ना हो इसके बाद अगर फिर से highlights पर नजर घुमाई जाए तो यहाँ पर मैं इसको ज़रा focus कर देता हूँ क्योंकि यह silver painted है तो light में काफी ज़्यादा चमक रहता तो यह आपको dual fence देखने को मिल जाते है जो इस बार ज़्यादा blade के साथ आए like 83 blades per fan और अगर trackpad के बाट की जाए तो यह medium सा decent size का trackpad है और दो physical button आपको नीचे में देखने को मिल जाएंगी और trackpad काफी smooth है और इसमें Windows 10 के जितने भी compatible gesture है वो सारे आपको देखने को मिल जाएंगी और यह अंदर से भी fiber का बना हुआ है जिसमें आपको brush metal finish देखने को मि इसके बाद उपर देखे तो यहाप आपको grid देखने को मिल जाएंगी जिसमें जो actual में जो grids है वो यहाँ से यहाँ तक की open cuts के साथ आती है बागे पूरा ही same design है इसके बाद अगर उपर देखा जाए तो यहाप आपको same वो चीज़े देखने को मिल जाएंगी जो आपको और virtual box भी इसमें काफी जाएंगी जाएंगा 10 सेकंड तक आप इसको किता भी हेवी यूज़े करो 10 सेकंड के अंदर यह बूट हो जाएगा इसके बाद अगर बात कर लिजा है इसके hardware और software की तो मैं जली से laptop को open करके यहाप आपको इसके specification दिखा जेता हूँ तो यह रहे इसके को specification आई हो आपको screen पे दिख रहा हो बट उसके पहले मैं बताना चाहूँगा यहाप आप देख सकते हैं यह जो notification आता है यह मुझे के बैतरीन चीज़ लगती है इस laptop की क्योंकि यह मेरे को indicate कर देता है अगर background में कोई भी application run कर रहा होता है GPU और CPU प्रोसे लगे हुई है यह हर बार multicore में तो आगे था ही बट इस बार Intel से single core performance में भी आगे है बाद में बात कर लिजा तो यह 3.3 GHz की इसके बेस clock speed है और turbo पे यह 4.4 GHz तक जाता है इसके बाद अगर GPU की बात कर लिजा है तो इसमें RTX का 3060 GPU लगा हुआ है जिसमें 95W प्लस 5W का आप पूपूस देखने को मिल जाएंगा मतलब overall आपको यह 95W निकाल के देदेगा इसके अगर कुछ और function की बात की जाए तो like अगर आपको अपने PC से ही game खेलना है और OSIS से stream करना है तो यह GPU आपको आसानी से और tax करके देदेगा इसका बद अगर specs की बात की जा तो official link आपको description में मिल जाएंगी आप आसे जाके चेक कर लेना और additional feature की बात की जाए तो यह आपको जीफोर experience गेम रेडी ड्राइवर और direct 12x देखने को मिल जाएंगा उसके अलावाए आपे निवीडिया एंसल वर्चुल रियलिटी और निवीडिया का जी सिंग भी देखने को मिल जाए बस make sure करना आपके सारे ड्राइवर से वो up to date रहे इसके बाद अगर बात कर लिजाए वाइफाई की तो वाइफाई आपको highlights में देखने को मिल गया था इसमें वाइफाई 6 का support है जो कि आपको आसानी से जो high speed internet है वो आपको provide करवा के देदेगा इसके बाद अगर बात कर इसके battery performance की तो वैसे तार gaming laptop में आपको battery से जाज़ा expectation नहीं रखनी चाहिए बट स्टिल इसमें अजूस वालों ने काफी अच्छा काम किया हुआ इसमें 90Wh की battery है जो normal uses अगर आप Chrome या YouTube अगरे देखते हो तो उसमें आपको up to 4 hours तक backup निकाल के देदेगा अगर आप game अगर खेल रहे हो तो आपको देड़ से 2 गंटे तक backup मिल जाएंगा depending upon आप किते हाय ग्राफिक्स का game खेल रहे हो अगर आप यहा से टाक्स बार से battery को क्लिक करते हो तो या पर आपको बैटरी से और का option देखने को मिल जाएंगा जो आप सिंगल क्लिक से on-off कर सकते हो इसके Cours, so Fire Update, like अगर आप वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग कर रहे हो ऊन-बैटरी तो वह यह आपको देखने को मिल जाएंगी इसके अलावा यह आपक आपको दूसरे फी ऑप्तिमासेशन फेचर देखने को मिल जाएंगे जिसको सिलेक करने को बात जो हमारा PCA वो maximum brightness है वो 250 nits तक जाती है जो कि मुझे इत्ता भी कुछ खास नहीं लगा वैसे तो अगर मैं display की clarity के बात करूँ तो वो तो काफे जबरदस्त है लेकिन अगर आप एक ऐसे परसनल जो photo editing वगरे करता है तो इसके लिए color accuracy बहुत माहिने रखती है तो ये उसके लिए बिलकुल भ रखता है तो मेरा suggestion इत्ता ही रहेगा कि आपको एक external display purchase करना पड़ेगा मार्केट में वैसे आपको HP Omen भी देखने को मिल जाएंगा जो कि इससे 10 के ज्यादा माइगा है उसमें आपको color accuracy अच्छी देखने को मिल जाएंगी और मेरा तवट यह था कि मैं भी इसको purchase कर ले त control कर सकते हो लाइक fn और iro keys बगरे दबाऊंगे तो आपका keyboard चेंज हो जाएंगा और उपर में dedicated turbo अगरे बटन दी हुई है तो काफी सारे customization आप directly shortcut भी कर सकते हो और यहापे जो भी आप changes करोंगे वो आपको display में यहापे अलग-अलग नाम के तो आपको दिख जाएंगा य यह दिरे दिरे चेंज होता है इसके अलावा भी आपको काफी सारे option यहाप देखने को मिल जाएंगे अभी आप यह पॉप अप होई गया तो मैं यह message का भी बता दूँ यहाप आपको macafy के तरफ से one year का free antivirus भी देखने को मिल जाएंगा बाकि अगर मैं armory crate की बात कर और यहाप पर कुछ pre settings भी दी हुई है जिसको आप change वगरे कर सकते हो यहाप आपको fan की speed वगरे देखने को मिल जाएंगी GPU fan की speed और CPU fan की speed अभी तो यह काफी कम दिखा रहा है क्योंकि मेरा कोई भी processor नहीं कर रहा है यहाप आपको game library भी देखने को मिल जाएंगी और अगर इसको मैं cut कर दू तो यहाप shortcut भी इसको use कर सकते है यहाप आपको game library में अपने game set करने पड़ेंगे और अगर मैं इसको minimize कर दो यहाप राइट क्लिक करूंगा home पे मैं और यहाप आर्मरी क्रेट के थ्रू जाओंगो तो यहाप आप आपको list दिख जाएंगी तो यहाप single tap से आप अपने जो game से वह access कर पाऊंगे इसके बाद अगर वापस से मैं armory crate में जाओ तो यहाप आपको दूसरे फीचर देखने को मिल जाएंगे यहाप power saver है जो panel power saver है इसमें होता actually यह है जबी भी आप इसको on off करते हो तो यह एक बर blink होता है और जो इसकी display वह 60 Hz और 144 Hz में switch होती है अगर आप auto पे करते हो तो जबी भी आप charging अपना है जो वह plug करोंगे तो वह अपने आप एक बर blink होंगा और 144 Hz में चला जाएंगा अगर आप पावर के पर निकाल देते हो laptop से तो एक बर screen वापस से ब्लिंग होंगी और यह वापस से 60 Hz पे चला जाएंगा इसक उसको बन कर सकते हो completely और आपका जो पूरा laptop है वो सिर्फ CPU पे रन करेगा इसके अलावा या पर दूसरे preset देखने को मिल जाएंगे अगर आप silent mode पर डालते हो तो अगर आप हलके फुलके काम कर रहे हो like web browsing and YouTube वीडियो बगर तो आप इस पर यह mode पर डालके कर सकते हो इससे बैटरी पर जाता consume नहीं होती है बाकि performance mode पर अगर एक on battery high performance वाले काम करना चाते हो like photo editing and video editing तो आप इस पर कर सकते हो बाकि turbo mode जो है जब आप plugin करोंगे अपना power cable laptop को तब ही वो turbo mode पर जाएंगा और turbo mode पर जाने को बाद फैन है वो काफी ज्यादा loud हो जाते है और आपको performance भ आप से heavy duty आप से वो install करके रखे और बाकि या से मैं अगर video वगरे open कर दूँ तो यह 1080p की वो ही video है जो अभी आप देख रहे हो मेरी आदी वीडियो अभी voice record हो रही है आदी या पर पड़ी हुई है फाइल तो 1080p की video है तो यह अगर मानलो 15 मिनिट के वगरे video होंगे तो य इसके इसाब से आप 4K का अंदाजा लगा सकते हो अगर आपके 4K वीडियो है तो यह 3-4 मिनिट में वो सब रेंडर कर देंगा 15 मिनिट की video हो इसके अलावा आपको यहा पर connectivity से कुछ इश्यू face हो सकते है लाइक मेरे यह headphone है Bluetooth वाले headphones है तो इसको जब भी मैं Bluetooth के साथ connect करता तो मेरे को एक बार Bluetooth off करके वापस से on करना पड़ता था तब यह connect होता था और जैसे कि मैंने इसके पहले बता है अपने जो driver से वाप to date रखा करो तो यह problem आपको नहीं आएगी इसके बाद अगर मैं वापस आ जाओ हमारे आर्मरी क्रेट के थ्रू यहां से मैं चले जाओं उसके बाद मैं जातो कीबोरड में लाइटिंग से करते हो अपने जाप से और कीबोर्ट से भी एक फीचर देखने का मिल जाएंग यहां पहला से खहते हो इसलिए कलर अभी सेलेक्ट किया हुआ है इसलिए सिर्फ ब्ल्यू कलर में ही ब्लिंक होता है और आप जैसा जाओ ऐसा कस्टमाइज कर सकते हो इसके लावा या पर नीचे में आपको और एक फीचर देखने को मिल जाता है लाइक और आपके घर में कोई भी डिवाइस है जो और इसके ठीक राइड साइड में याप आप ऑड्यो का भी फीचर देख सकते हो लाइकि यह मेरा माई का जो मेरे लैप्तॉप से कनेक्टर है डायरेक्ली और इसको भी मैं इसके इनांस कर सकता हो या से जो लोव नीच रिधूक्शन है वह लोव मेंडीया, ओदिया, अप तो ये आपके PC में जो कुछ भी काम चल रहा जो कुछ भी Τाक्स चल रहा है तो आप हर एक चीज यहाँसे मॉनिटर कर सकते हो अब ये आपर यहां पर देख सकते हो पॉस करके यहां पर जो भी आपको maximum फ्रेम रेट्स या maximum जो टेंपरेचर्स है या minimum फ्रेम रेट्स मिनिमम टेंपरेचर या जित्ती भी चीज़े बाई जी प्यू की पर्टिकुलरी हर एक कंपोनेंट्स की आप यहां पर जो है वो एनलेसिस देख सकते हो अगर यहां पर गेमिंग टेस्ट की बात की जात तो उसके पफिले मैं बता दू आपको यहां पर एक्सबोक्स के दरप से वन मन्त का फ्री गेमिंग पास भी देखने को मिल रहते हैं और जो टेंप्रेचर जा रहा था वो 80 डिग्री का पास पास जा रहा था और लाइक अगर आप वेरी हाय सेटिंग पे खेलते हो जो अल्ट्रा हाय से एक कम होता है तो उस पर आपको 66 वगर एवरेज देखने को मिल जाएंगे और जो टेंप्रेचर भी है वो भी 68 के पास पास रहता है इससे आप हाई ग्राफिक इंटेंसिव गेम का पता लगा सकते हो इसके अलावा अगर आप स्क्रीन पे देखो तो यह पर में मीटरिंग देख रही होंगी जो टेंप्रेचर और एफपीस वगर है वो सब आप यहां से मोनिटर में देख सकते हो इसके अगर बात कर लिए जब वैलोरेंट की तो यह भी मैंने ट्राइ करके देखा था और वैलोरेंट एक ओनलाइन गेम है तो इसमें जित्ता ही आपका CPU और GPU रोल प्ले करता है उत्ता ही आपका Internet Speed भी रोल प्ले करता है और यह आपका अगर मैं बात करूँ ग्राफिक्स की तो वो मैंने सब को हाई पे रखके केला था तो इसने मुझे आराम से 60 प्लस के FPS निकाल के दे दिये थे और ग्राफिक तो भाई क्या ही बुलू मतलब एक सेम चुम मेश्वरी परफॉमेंस उपर से जो वैलो है वो सिर्फ 7-8 GB का गेम है तो काफी चोटा है साइज में तो यह आरम से रण करी देगा इसके अलब अगर आपको लग रहा है कि मैंने कोई पॉइंट मिस कर दिया तो मेरेको बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में बता सकते है मैं उसको अपको अपडेट कर दूँगा और इसमें मैं को पता है और भी काफी सारे गेम्स के जो है मैंने में में अपको बता पाऊंगा ऐसे अंदा बता के कोई मतलब है नी तो बस आज के वीडियो में इत्ता ही ता वीडियो पास अदा ही तो लाइक कर दो चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो एंड थैक्स पर वाचिंग सी यू नेक्स टाइम I don't wanna hear you Like I'm Bingo Cutting my hair I just keep going में आप दो सबस्ट न कना में आप आप दोसित आप आप आप